नमस्कार दोस्तो माई किसाम दोस्त वीटेव चनल पर आप सभी का स्वागत है मैं हूँ आपका किसाम दोस्त यह अज्जाट और दोस्तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फसल गहाई करने वाली थ्रेसर मशीन के बारे में दोस्तों आज मार्केट में कई सारी ठ्रेशर मशिन उप लबद है, कटर मशिन है, टोकरी मशिन है, लाइट से चलने वाली मशिन है और आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ टोकरी माडल पंजाव वन मशीन के बारे में जो मैंने इस साल खरी दी है और मुझे काफी एच्छी लगी और इसकी क्या-क्या विसस्ता है कितने समय में ये आपकी फसल को निकालती है इन सारी बातों को लेकर आज का वीडियो है इससे पेले दोस्तों मेरे पास विश्व कर्मा की पच्ची है एचिपी की जो मशीन है त्रेसर मशीन वो है उसके बारे में थोड़ा सा आपको वीडियो के माद्यम से बताऊँगा लेकिन दोस्तों इन सारी जानकरियों को सुरू करने से पहले आप सभी से एक छोटा सा निवेदन है कि जो किसान भाई पहली बार हमारे चैनल पर आये हैं या पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं वो इस वीडियो को अभी यहां रोक दे और रोक कर वीडियो के नीचे एक रेट कलर का सब्क्राइब बटन है उसे दबा कर चैनल को सब्क्राइब कर ले साथ ही पास आए घंटी के निशान को भी दबा दे तक कि जब भी हम यहां खेती बाड़ी और किसानों से जुड़ी जानकारी डालने तो उसकी सुचना आप तक पहुँच पाईए चलिए दोस्तों सुरू करते हैं थ्रेसर मशीन के बारे में जानकारी दोस्तों मेरे पास विश्व कर्मा की जो मशीन है वो 25 HP की मशीन है और इसे मैं 17,735 से ओपरेट करता हूँ इससे आप बड़े आकार के या बड़े दाने की जो फसले हैं जैसे ग्याओं, सोयबिन या आशानी से निकालती है और काफी स्पीड से निकालती है दस ग्यारा बोरी ये एक घंटे की भर देती है लेकिन साथी इसके अंदर क्या है मजदूर की संक्या जादा लगती एक तो आपके जो फसल निकलती है तसले में उसे उठाने वाले मज़़ूर की जरूत होती है साथ ही इसके अंदर फसल देने वाले दो मज़़ूर की उपर जरूत होती है इसके जो प्मेटी है उस पर खड़ा रहना पड़ता है जैसे आपका यह हो गया सरसु हो गया, जीरा हो गया अजवाइन हो गई आपका मशूर हो गई साथ ही आपकी जो इसबगोल हो गया ये इन फचलो को आसानी से नहीं निकाल पती है उसके अंदर उड़ जाता है और साप नहीं आता है तो मैं इसका उपीवग मडल बास्केट मडल मशीन कहा जाता है त्रेसर मशीन कहा जाता है इसके अंदर आप सोय बिन जवार बाजरा अरहर सरसू धनिया जीरा अजवाइन मेती अलसिया चना मसूर इसबगोल कलोंजी बर्सिम गवार गेहूं तारा मिरा तुलसी आधी कई सारी फसले हम आसानी से निक साथ ही इसके अंदर जो डंटल आते हैं वो इसके ज़री निकल कर यहां आ जाते हैं और उन्दर की तरफ elle के चले जाते हैं साथ ही दोस्तों इसके अंदर आप रहे हैं एक यह हत्ता लगा हुआ है इसे हम नीचे की तरह अगर खींच लेते हैं तो पीचे से बास्केट के अंदर से फसल जाना बंद हो जाती यानि कुछ गिर जाए कुछ भी हो जाए या फिर टेक्टर दब रहा हो तब इसको खींचा जाता है इसको रोका जाता है इससे यह वाला partition पूरा पीच्छे का जो फसल खिचने वाला है वो रुख जाता है जिससे आपके अंदर जो drum है वो पूरी खाली हो जाता है उदर का partition चालू रहता है इदर का partition बंद रहता है फसल रुख जाती है और फिर वापस इसको उपर कर देते तो सारी फसले चलने लगती साथ ही दोस्तों इसके उपर एक और हत्ता आपको दिखाई दे रहा है इस हत्ते को उठाने पर अंदर अगरदी आपके कंकर वगरा कुछ भी आ जाते हैं तो वो बाहर आशानी से निकल जाते हैं पूरे ड्रम को आपको खोलने की जरूत नहीं होती इसको ऐसे खोलने पर इसके अंदर कंकर पत्तर कुछ भी आता है तो बाहर की तरफ यहां से निकल जाता है यहीं कि आपके तो अंदर कटर लगे हुए हैं उनका कोई नुक्सान नहीं होता है चलिए हम उपर चड़के इसको आराम से देख लेते हैं इसको हम खोलके देखते हैं कि कहां से पत्तर बाहर आते हैं यह देखी इसके अंदर जो दांते लगे हुए हैं यहां अगर पीछे फसल देते हैं तो उसमझ अगर कुछ भी आ जाता है तो वह आसानी से बाहर की तरफ नहीं का जाता है साथ यह उपर हम चेक भी कर सकते हैं कि अपनी जो ड्रम है उसके अंदर क्या पत्थर बगेरा तो नहीं आये है या फिर कुछ बहुत से बाहर कोई चीदे गिर जाती है तो वह यहां से आसानी से देख सकते हैं के सई है के नहीं है चलिए दोस्तो अब नीचे की तरफ हम इस मशिन को पूरा देखते हैं दोस्तो इस मशिन की जो कीमत है वो है 3.5 लाक रूपा है और यहां से आप इस मशिन के अंदर ओयल दे सकते हैं इनके जो पार्ट से हैं काम करने के लिए ओयल की आप सकता होती है तो यहां से आप ओयल भर सकते हैं साथ ही फेंड बेल्ड लगी हुई है फेंड बेल्ड कम जादा करने के लिए पूली है जिससे आपको अंदर रोटर गुमता है उसकी speed कम ज़ादा हो जाती है साथी safety के लिए यहाँ पर एक जाली दे रखिए जिससे आपके जो मज़दूर काम करते हैं safely रहें किसी तरह की कि उनको नुक्सान नहीं हो साथी दोस्तों यहाँ जो आप देख रहे हैं यह toolbox से है इसके अंदर आपके machine के पाने वाने आप रख सकते हैं साथी दोस्तों इस machine के अंदर जो आपके फसल का जो दाने वगेरा होते हैं जो कच्रा बाद में इखटा हो जाता है पाल पर उससे डालने के लिए भी एक छोटी सी पेटी दे रखी है यहाँ हम इसे खोल के देखते हैं तो इसके अंदर हम जो भी कच्रा बगेरा धूल मिटी वो डालते हैं तो आपके फसल चाली पर च्छन कर नीचे की तरब दूसरी फसल के साथ आसानी से आ सकती है उसका कच्रा उपर के तरब च्छन जाता है और साथी आप चलते हैं हम यहां देखते हैं तो इस मशिन को बनाया है पंजाब एग्रोटेक इंडिया प्रेवट लिमिटिन ने भटिंडा रोड रामपूरा पूल भटिंडा पंजाब की यह मशिन बनी हुई है और सेपली सुरक्षा की कुछ नियम बता रखे हैं और नीची की तरफ बारिक जाली यह फिक्स रहती है अब दोस्तो हम आते हैं इसके हवा वाले सिस्टम पर यहां से आप हवा को कम ज़्यादा कर सकते हैं आपकी फसल के जो दाने वगेरा निकल रहे हैं अनाज जो निकल रहा है उसमें अगर कच्रा आ रहा हो तो यहां से आप उसको कम ज़्यादा शेट करके साप कर सकते हैं और यहां से वो जो कच्रा है वो सीधा उड़के बाहर तरला जाता है अब यहां पर आप दिख रहे हैं दोस्तों कि यह जो दिख रहा है आप अगर तसले में आपकी फसल लेना चाहते हो तो आप अपनी फसल को यहां से तसले में ले सकते हैं साथी दोस्तों बहुत सी बार अपनी जो फसल निकलती है उसके अंदर धूल मिटी और जो खत्पतवारे उसके बीज आते हैं तो इसमें छोटी वाली जाली रहती है उसके अंदर छन कर यहां से आप निकाल सकते हैं मतलब इसके अंदर आप वो जो धूल मिटी और बारिक बारिक जो रहती है छोटे मोटे बीच जो रहते हैं खत पतवार के वो इसके अंदर आ जाते हैं साथे दोस्तों अब यहां पर देख रहे हैं आप यहां आप बारदान बोरी जो होती है आपका कट्टा वगएरा लगा कर फसल भड़ सकते हैं और उपर की तरफ इसको खोल कर आप इसका उपयोग सीधा जो आपकी ट्रोली होती है टेक्टर उसके अंदर डाल सकते हैं यानि क इसको पीछे देने वाला चाहिए होता है फसल को सीधा आप ट्रोली में अगर डालते हो तो और यह फेल्ड मेल उताने के बाद आप तसले में नीचे लेना जाते हो तो भी फसल आपकी नीचे की तरफ आजाती है यहां पर भी एक जाले दे रखिए सेप्टी के लिए और मै से चला सकते हैं दोस्तों अब जो आप देख रहे हैं यहां पर मैं आपको बता रहा था कि जो फसल है वो उसके जो डंटल है वो सीधे यहां से उड़कर इस साइड से फसल नीचे चल जाती है और डंटल इसमें आ जाते हैं और इसमें आकर उपर की तरफ जो आपकी टोकरी वहाँ चले जाते हैं चलिए अंदर देखते हैं इसके अंदर देखने पर इसके अंदर कुछ राउंड में ऐसे लगा रखे हैं जो आपके जो डंटल उगेरा है उनको खीच कर सारा आगे सारा जो मट्रियल है उनको खीच कर वेस्ट मट्रियल को पीछे की तरफ डाल जैता है इसके अंदर कुछ दाने भी आते हैं फसल साप निकालते हैं तो कुछ दाने भी अंदर चले जाते हैं तो वापस से वो मशिन के अंदर आ जाते हैं यहां आप देख रहे हैं कि कुछ दाने जो डंटल वगेरा पड़े हैं जो वेस्ट है वो इस machine के अंदर चले जाते हैं चलिए अब आगे चलते हैं अब यह है जो यहां से आपका भूसा वगएरा बाहर की तरफ निकलता है वो system है और अब नीचे आते हैं तो यह drum वगएरा भर जाता है तो हम इसे खोल कर आशानी से देख सकते हैं आपके drum में ज़्यादा कच्रा तो नहीं हुआ है आधी जानकरी देखने के लिए यहां हमको खोलना पड़ता है यह फैन लगे हुए हैं और नीचे की तरफ मैंने आपको बताया जालिया जालिया यहां से खोल कर चेंज हो जाती है JCV फसल के आपको शेट करनी है वह आप यहां से शेट कर सकते हैं आप मैं आपको पता रहा था डंटल का डंटल इसके अंдर होते हुए दोस्तो सीधा उपर चले जाते हैं आप कभी कभी डंटल फढ़ जाते हैं तो यहां से खोल कर आप जब भी मशिन साप करनी हो तो डंटल वगरा निकाल सकते हैं अब चलिए दोस्तों डंटल किस तरफ गिरते हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर भी आगे एक safety के लिए जाले लगी हुई है जिससे मज़़ूर काफी safely रहते हैं इसमें उनको सुरक्षा काफी अच्छी इ अब जो डंटल आते हैं दोस्तों वो इधर होके आपको एक छोटा सा पाइप दिख रहा है इस केसिंग के जरिए इस पाइप के जरिए नीचे की तरफ आ जाते हैं कुछ डंटल पड़े हुए हैं यह देखिए आप यह डंटल इसके अंदर आ जाते हैं और फिर से मशिन के देखिए कहीं आपको बाहर जाना है तो जाली यहां रखकर आशा नीचे जा सकते हैं चाहिए इसके साथ तीन इस तरह की कि यह कटर के नीचे की जाली आती है यह सबसे बारिक वाली जाली है जिसमें छोटे-छोटे जो सर्शू वगेरा होते हैं जो छोटे धान फसल होती ह वो निकालने के लिए उप्योग किया जाती है एक बड़े डॉलर चने की भी आती है साथ ही इसके साथ दोस्तों तीन चार जालियों का सेट आता है ये डॉलर चने के लिए है चार जालियों का सेट आता है दो अंदर लगी हुई है चार यहां पड़ी हुई है ये बड़े आक सुखोपpitे के लिए दाने के दाने पहलाने सिद्सक्राइद करका दोस्तों आप देख रहे हैं कि इस म मशिन में स्टॉकरी के अंदर देता है एक के बाद एक फूली इह अपने इसाब से लेती रहती है और ग्यहूं निकालती रहती है जो निकलने की इसकी दर रहती है वो एक गंटे में शाड़ा नो बोरी के लग बग निकालता है यदि अपने टेक्टर की जो स्पीड है वो 10 से 11 के बीच में रख रहिए और पूरी ज आप देख रहे हैं ग्यों पूरी तरीकी से साफ इसमें निकल रहे हैं इसके अंदर कोई मजदूर के आवसकता नहीं होती बस एक मजदूर होता है और ट्रोली लगा के टेक्टर सेट करने पर अकिला मजदूर पूरा ग्यों निकाल देते हैं यदि आपके ग्यों इखटा है आपने कर रहे हैं तो चलिए दोस्तों आप देखते हैं दूसरी फ़सल के बारे में दोस्तों पेले ग्यों निकाले ग्यों के बाद हम मेती के बता देते हैं कि मेती कैसे निकलती ये मेरे मज़दूर है और जब भी मैं वीडियो बनाता हूं तो मेरा सेयोग करते हैं और बड़े हाशी मज़ाग के साथ मेरे साथ यहां खेतों में काम करते हैं और चलिए हम इसके बीज देख लेते हैं कि मेति का जो बीज होता है वो काफी छोटा होता है और वो भी स्ट्रेसर में काफी क्लीन निकल रहा है वो सारे वीडियो में आपके साथ शेयर नहीं कर पाऊंगा क्योंकि बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा अब चलिए हम चलते हैं चने के उपर जो डालर चना होते हैं काबुली चना होते हैं वो अक्सर मशीनों के अंदर फूट जाते हैं दाले बन जाती है लेकिन इस ठ्रेसर मशीन के अंदर वो भी काफी बिल्कुल भी दाने नहीं हुए हैं तो चलिए हम इसके बीज देख लेते हैं किस तरीके से चाने के जो बीज निकल रहे हैं वो पूरी तरीके से साफ है यह देखे दोस्तो इसके जो बीज आपको दिखाई दे रहे हैं बिल्कुल साफ है किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं है औ दोस्तो कुल मिला कि यह जो थ्रेशर मशीने काफी अच्छी मुझे लगी काफी अच्छा इसका रिजल्ट है टेक्टर भी अच्छा एवरेज देता है और इससे जुड़े गर आपके कोई सवाल हो तो मुझे कमेंड में जरूर पूँचे मैं कोशिश करूँगा आपके सवा करके जाईए जल्द मिलेंगे दोस्तो एक नई जानकारी के साथ एक नए वीडियो में तब तक के लिए मुझे दीजे इजाज़त जय बारत जय किसान